नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। आज देश के लिए बड़ा दिन है क्योंकि आज Uttarakhand की 70 विधानसभा सीटों पर मतदान शुरू हो चुका है। सुबह आठ बजे मतदान शुरू हुआ है। इसके अलावा uttar pradesh की 55 सीटों पर भी आज मतदान हो रहा है। हालांकि uttar pradesh में दूसरे चरण का मतदान है, वहीं गोवा की 40 सीटों पर भी आज मतदान हो रहा है। Uttarakhand का हम रुख करेंगे। Uttarakhand की 70 विधानसभा सीटें जिस पर आज मतदान सुबह आठ बजे से शुरू हो चुका है। तो ऐसे में किस तरह का माहौल बना हुआ है, मतदाता कितने उत्साहित है, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। फिलहाल आपको बता दूं कि 70 विधानसभा सीटों पर करीब 632 जो प्रत्याशी हैं वो मैदान में उतरे हुए हैं। यानी कि आज सुबह आठ बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक 632 जो प्रत्याशी हैं उनकी किस्मत आज ईवीएम में कैद होने जा रही है। दुर्गम जो इलाके हैं, जो संवेदनशील इलाके हैं, वहां पर चौकसी बहुत ज्यादा बढ़ा दी गई है। जो मैदानी इलाके हैं वहां पर भी सुरक्षा व्यवस्था पर्याप्त है। तमाम जिलों से जो रिपोर्टर्स है वो मेरे साथ जुड़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि ये चुनाव बेहद ही अहम होने जा रहा है। बीजेपी ने इन पांच सालों में तीन मुख्यमंत्रियों के चेहरे बदले। 2017 में सत्ता में आई, लेकिन 2022 में सत्ता का स्वाद कौन चखने जा रहा है, ये सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन आज ये तय हो जाएगा, नतीजे 10 मार्च को आएंगे, लेकिन आज स्थिति साफ होती हुई नजर आएगी। तमाम जिलों से कुछ रिपोर्टर्स मेरे साथ जुड़ेंगे, वो सूरत हाल बताएंगे कि वहां का माहौल कैसा है, कैसी तस्वीरें हैं अलग अलग जगह से। हरिद्वार से अजीम मेरे साथ जुड़ेंगे, सितारगंज से दीपक भारद्वाज मेरे साथ जुड़ेंगे, वहीं देहरादून से मेरे सहयोगी सुभाष गौड़ मेरे साथ जुड़ेंगे जो कि ब्यूरो चीफ भी हैं। वो बताएंगे कि देहरादून में किस तरह का माहौल देखने के लिए मिल रहा है।